हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं योगेश कुमार। स्वागत है आपका Bundelkhand M Education में। दोस्तों, आशा करता हूं सभी लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे और सभी का अध्ययन बढ़िया तरीके से चल रहा होगा। आज की वीडियो में हम फिर से बात करने वाले हैं टॉप थर्टी क्वेश्चन की, जो कि हिस्ट्री से संबंधित हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं और ये उस सीरीज़ का पंद्रह पार्ट है। तो आज का पहला प्रश्न है, महान बौद्ध भिक्षु वसुबंधु किसके दरबार में रहते थे? ऑप्शन है ए समुद्रगुप्त के, बी कुमारगुप्त के, सी चंद्रगुप्त प्रथम के या डी चंद्रगुप्त द्वितीय के। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वसुबंधु गुप्त वंश के राजा समुद्रगुप्त के दरबार में रहते थे। क्वेश्चन नंबर दो है, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कौन रहता था? ऑप्शन है A Varahmihir, B Kalidas, C Dhanvantari, D Patanjali. तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number B, Kalidas Chandragupta द्वितीय के दरबार में रहते थे। क्वेश्चन नंबर तीन है, मंदसौर अभिलेख के रचनाकार कौन थे? ऑप्शन है A Harisena, B Yashovarman, C Vatsa Bhatti या डी नागार्जुन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मंदसौर अभिलेख के रचनाकार वत्स भट्टी थे। क्वेश्चन नंबर चार है, किस शासक ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी? ऑप्शन है ए स्कंदगुप्त ने, बी समुद्रगुप्त ने, सी समुद्रगुप्त द्वितीय ने या डी कुमारगुप्त ने। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कुमारगुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, किस गुप्त शासक ने चीन के शासक सांग के दरबार में अपना राजदूत भेजा था? ऑप्शन है ए स्कंदगुप्त ने, बी श्रीगुप्त ने, सी कुमारगुप्त ने या डी चंद्रगुप्त द्वितीय ने। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्कंदगुप्त ने चीन के शासक सांग के दरबार में अपना राजदूत भेजा था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, गुप्त वंश के पतन का महत्वपूर्ण कारण क्या था? ऑप्शन है ए अयोग्य शासक, बी हूणों का आक्रमण, सी आर्थिक स्थिति या डी विलासी शासक। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हूण आक्रमण के बाद गुप्त वंश का पतन होता ही गया। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत में प्रथम हूण शासक कौन था? ऑप्शन है ए तोरमण था, बी मिहिरकुल था, सी तुषाक्त था या डी मिहिर सेन थे। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तोरमण प्रथम हूण शासक था। क्वेश्चन नंबर आठ है, किस गुप्त शासक ने हूणों को बुरी तरह पराजित किया था? ऑप्शन है ए समुद्रगुप्त ने, बी स्कंदगुप्त ने, सी चंद्रगुप्त द्वितीय ने या डी कुमारगुप्त ने। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्कंदगुप्त ने हूणों को बुरी तरह पराजित किया था।
क्वेश्चन नंबर नौ है, किस वंश के शासक ने दीवानी और फौजदारी को परिभाषित किया था? ऑप्शन है ए कुषाण वंश ने, बी मौर्य वंश ने, सी गुप्त वंश ने या डी सातवाहन वंश ने। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गुप्त वंश के शासकों ने दीवानी और फौजदारी को परिभाषित किया था। क्वेश्चन नंबर दस है, किस अभिलेख से सती प्रथा का प्रमाण मिलता है? ऑप्शन है ए मंदसौर, बी गिरनार, सी विलसड या डी एरण। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भानुगुप्त के एरण अभिलेख से सती प्रथा का उदाहरण मिलता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, गुप्त काल में सबसे अधिक व्यापार किसका होता था? ऑप्शन है ए कपड़ों का, बी तेल का, सी लोहे का या डी हाथी के दांतों का। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गुप्त काल में सबसे अधिक कपड़ों का व्यापार होता था। क्वेश्चन नंबर बारह है, गुप्त काल में सोने के सिक्कों को क्या कहा जाता था? ऑप्शन है ए कौड़िया, बी दीनार, सी सतनाम या डी रुपया। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुप्त काल में सोने के सिक्कों को दीनार कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर तेरह है, गुप्त काल में सबसे ज्यादा किस वस्तु का निर्यात किया जाता था? ऑप्शन है ए कपड़ों का, बी सोनों का या डी मसालों का या डी घोड़ों का। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गुप्त काल में सबसे ज्यादा निर्यात मसालों का होता था। क्वेश्चन नंबर चौदह है, गुप्त राजाओं में भारत का नेपोलियन किसे माना जाता है? ऑप्शन है ए समुद्रगुप्त को, बी चंद्रगुप्त द्वितीय को, सी श्रीगुप्त को या डी कुमारगुप्त को। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गुप्त राजाओं में समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन माना जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, चंद्रगुप्त द्वितीय और समुद्रगुप्त के सिक्कों पर किस पक्षी के चित्र उत्कीर्ण हैं? ऑप्शन है ए गरुड़ के, बी मोर पक्षी के, या सी कबूतर के, या डी गिद्ध के। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चंद्रगुप्त द्वितीय और समुद्रगुप्त के सिक्कों पर गरुड़ का चित्र उत्कीर्ण है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, मंदिर बनाने की कला का आरंभ सर्वप्रथम किस काल में हुआ था? ऑप्शन है ए मौर्य काल में, बी गुप्त काल में, सी कुषाण काल में या डी शुंग काल में। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मंदिरों का प्रारंभ सर्वप्रथम गुप्त काल से ही माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, गुप्त वंश में प्रसिद्ध बौद्ध दार्शनिक कौन थे? ऑप्शन है ए आर्तदेव व असंग, बी वसुबंधु व मैत्रेयनाथ, सी दिग्नाथ या डी ये सभी। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, यानी कि आर्तदेव और असंग, बंधु और मैत्रेयनाथ तथा दिगनाथ गुप्त वंश में प्रसिद्ध बौद्ध दार्शनिक थे। क्वेश्चन नंबर अठारह है, कला एवं साहित्य की दृष्टि से किस काल को स्वर्ण काल माना जाता है? ऑप्शन है ए गुप्त काल को, बी शुंग काल को, सी कुषाण काल को या डी वर्धन काल को। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गुप्त काल को कला और साहित्य का स्वर्ण युग माना जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, गुप्तकालीन चित्रकला के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए थे? ऑप्शन है ए बाघ की गुफा से, बी अजंता की गुफा से, सी बादामी की गुफा से या डी इन सभी जगह से। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इन सब से ही गुप्तकालीन चित्रकला के अवशेष प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है, गुप्तकालीन मूर्तिकला का उल्लेख कहाँ मिलता है? ऑप्शन है ए सारनाथ में, बी अजंता में, सी भीमबेटका में या डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गुप्तकालीन मूर्तिकला का उल्लेख सारनाथ में मिलता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, कालिदास के द्वारा रचित ग्रंथ कौन सा है? ऑप्शन है A Raghuvamsham, B Abhijnana Shakuntalam, C Malvikagnimitram या डी ये सभी। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी ही कालिदास के द्वारा रचित ग्रंथ हैं। रघुवंशम, अभिज्ञान शाकुंतलम और मालविकाग्निमित्रम तीनों ही कालिदास द्वारा रचे गए ग्रंथ हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस है, भास ने किस ग्रंथ की रचना की थी? ऑप्शन है A Swapna Vasavadatta, B Charudatta, C Arubhanga या डी ये सभी। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इन सभी ग्रंथों को भास ने गुप्त काल में लिखा था। क्वेश्चन नंबर बाईस है, तेईस है, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति पर किस मुगल शासक के लेख उत्कीर्ण हैं? ऑप्शन है A Jahangir, B Akbar, C Babur या डी शाहजहां। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति पर मुगल शासक जहांगीर के लेख का उत्कीर्ण है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, भारत में सर्वप्रथम परमाणु परिकल्पना का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन है ए ऋषि गौतम ने, बी कणाद ने, सी आर्यभट्ट ने या डी विष्णु शर्मा ने। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारत में सर्वप्रथम परमाणु परिकल्पना का प्रतिपादन कणाद ने किया था। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, गुप्त काल में सर्वाधिक व्यापार किस देश के साथ होता था? ऑप्शन है ए रोमन देश के साथ, बी मध्य एशिया के साथ या सी दक्षिण पूर्व एशिया के साथ या डी ब्रिटेन के साथ। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गुप्त काल में सर्वाधिक व्यापार दक्षिण पूर्व एशिया के साथ होता था।
क्वेश्चन नंबर 26 है, मेहरौली के लौह स्तंभ लेख में किस शासक का उल्लेख है? ऑप्शन है A Skandagupta, B Ashoka, C Chandragupta Maurya या डी चंद्रगुप्त द्वितीय। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मेहरौली के लौह स्तंभ लेख में चंद्रगुप्त द्वितीय का उल्लेख है। क्वेश्चन नंबर 27 है, सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शन है ए चंद्रगुप्त मौर्य ने, बी अशोक ने, सी हर्ष ने या डी बिंबिसार ने। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number A, Chandragupta Maurya ने सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था और उसका दोबारा से पुनः निर्माण स्कंदगुप्त ने करवाया था। क्वेश्चन नंबर 28 है, समुद्रगुप्त किस देवता का उपासक था? ऑप्शन है ए शिव का, बी विष्णु का, सी राम का या डी इंद्र का। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number B, Samudragupta Vishnu का उपासक था। क्वेश्चन नंबर 29 है, समुद्रगुप्त ने कौन कौन सी उपाधियां धारण की थी? ऑप्शन है ए कविराज, बी विक्रमांक, सी ए व बी दोनों, डी परम भट्टारक। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समुद्रगुप्त ने कविराज और विक्रमांक की उपाधियां धारण की थी। क्वेश्चन नंबर 30 है और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है, चीनी यात्री फाह्यान किसके दरबार में भारत आया था? ऑप्शन है ए चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में, बी कुमारगुप्त के दरबार में, सी स्कंदगुप्त के दरबार में या डी चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चीनी यात्री फाह्यान चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था। तो दोस्तों ये थे टॉप 30 क्वेश्चन हिस्ट्री से संबंधित। आपको कैसे लगे? आपको यदि पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मन में किसी प्रकार का कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में टॉप 30 क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।